हेलो डियर फ्रेंड्स, आप सभी को दशहरे की बहुत बहुत शुभकामनाएं। ये पर्व हमें असत्य पर सत्य की जीत के को दर्शाता है और साथ में हमको ये बताता है कि हम कितने भी ताकतवर हों, कितने भी बड़े हों, कितने भी बलवान हों, हमेशा हमको एक डाउन टू अर्थ रहना चाहिए, सभी के साथ अच्छा व्यवहार करना चाहिए, कभी भी ईगो नहीं करना चाहिए। और इसीलिए सही रावण बहुत महान था, बहुत ज्ञानी था, लेकिन ईगो के कारण और अपना बल का गलत इस्तेमाल करने के कारण उसका सर्वनाश हो गया। इसीलिए किसी ने सही कहा है कि ताकत की ज़रूरत तो तब पड़ती है जब हमें किसी का बुरा करना रहे, अन्यथा इस संसार में सब कुछ पाने के लिए प्रेम ही काफ़ी है। तो इसी के साथ हम आज स्टार्ट करते हैं न्यूज़ सेवन OCTOBER 2019 का। आम, ये हमारा एफर्ट्स है कि THE HINDU में क्या होता है ना दोस्तों कि बड़े-बड़े आर्टिकल्स आते हैं, न्यूज़ को कैसे लिखना है, और आर्टिकल्स में भी कुछ-कुछ चीज़ें ऐसी रहती है जो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहती है, तो उनको पिन पॉइंट करके हमको लिखना रहता है। साथ में कुछ एक्स्ट्रा भी ऐड करना रहता है जो हमको कैसे करना चाहिए वो हम देखेंगे। कई बार केवल कीवर्ड्स आते हैं दो तीन, उसके साथ हमको ऐड करना रहता है। तो आज कौन-कौन सी न्यूज़ है उसको हम लेते हैं। फर्स्ट हमारा रहेगा आज का news real estate regulation and development act RERA, ये आया है आज न्यूज़ में पेज नंबर नाइन पे THE HINDU, ठीक है। सेकंड न्यूज़ रहेगा हमारा इंडिया बांग्लादेश रिलेशनशिप, इसके बारे में पहले भी बात कर चुके हैं, आज इस पर थोड़ा सा एक या दो मिनट देंगे। सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल 2016, ये कल भी दो सिक्स अक्टूबर को भी आया था THE HINDU page फोर्टीन पे, इस पर हमने सिक्स को भी बात की थी, तो इसके बारे में फिर थोड़ा सा बात कर लेंगे। फिजिकल एंड मॉनेटरी स्टिमुलस ये क्या होता है इसके बारे में बात करेंगे, फोर्थ नंबर चैप्टर टॉपिक। फिर इकोनॉमिक ग्रोथ एग्रीकल्चर रोल, मतलब एग्रीकल्चर का क्या रोल है हमारे आर्थिक विकास में, ये हम देखेंगे। ये भी अच्छा टॉपिक है, मेंस में कम से कम दस क्वेश्चन आ चुके हैं अभी तक इस टॉपिक से। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल ये क्या है इसको देखेंगे, सतत विकास लक्ष्य। क्रिटिसिज्म is not sedition, मतलब देशद्रोह नहीं है अगर हम क्रिटिसिज्म कर रहे हैं गवर्नमेंट का, तो इसके बारे में THE HINDU में एक अच्छा आर्टिकल आया है, बहुत इंपॉर्टेंट है, यूपीएससी मेंस में कभी भी पूछ सकता है इससे related question. China Pakistan economic corridor, इसके बारे में कुछ बातें करेंगे हम कि ये क्या है, एट नंबर का टॉपिक रहेगा हमारा, और इसको मैप, इस मैप के साथ समझेंगे अच्छे से। शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन है नाइन्थ नंबर टॉपिक, इसको भी हम देखेंगे।
फिर है information fusion centre Indian Ocean region, इसको देखेंगे। Repo rate, reverse repo rate क्या होता है, ये दैनिक जागरण का पेज नंबर नाइन का एक टॉपिक है। और एक है सुपरबग, दैनिक जागरण पेज नंबर सिक्सटीन। तो दो दैनिक जागरण के, बाकी हमारे जो टेन टॉपिक हैं वो THE Hindu से हैं। इसके बाद हम क्वेश्चन लेंगे कि आज के टॉपिक से रिलेटेड यूपीएससी में कौन-कौन से क्वेश्चंस आ चुके हैं और आगे क्या पूछे जा सकते हैं इनसे related. Okay, let's start first number topic. तो गवर्नमेंट ने क्या किया, रियल एस्टेट में बहुत सारा करप्शन होता था, जितना भी करप्शन ब्लैक मनी था वो सारा कहाँ चला जाता था, रियल एस्टेट में। मतलब ये जितने भी मकान बढ़ते हैं, बड़े-बड़े प्रोजेक्ट, इनमें लग जाता था पैसा। तो और कई बार क्या होता था, हमने मकान खरीदने के लिए पैसे दिए और हमको मकान नहीं मिलता था। हमने आज पैसे दिए और हमको बोला गया कि दो साल बाद आपको मकान मिल जाएगा, फ्लैट, और हमको लगता था कि दस-दस साल तक फ्लैट बनता ही नहीं था, मिलता ही नहीं था। तो ये बड़ा प्रॉब्लम था। इसके कारण क्या निवेश नहीं आता था, लोगों के साथ धोखाधड़ी होती थी। इसको रोका कैसे जाए, इसके लिए गवर्नमेंट ने एक real estate regulation and development act 2016 लेके आई। इसका एम क्या था, प्रोटेक्ट होम बायर, मतलब जो घर के खरीदार रहते हैं उनकी रक्षा करना और इन्वेस्टमेंट को बढ़ाना रियल एस्टेट इंडस्ट्री में, साथ में जो करप्शन होता है उसको खत्म करना। प्रावधान क्या है, सभी राज्यों में रेरा की स्थापना, रियल एस्टेट रेगुलेशन अथॉरिटी। तो अब ये क्या है, एक सांविधिक संस्था रहेगी क्योंकि एक्ट के तहत बन रही है। ये क्या करेगी, रेगुलेशन करेगी रियल एस्टेट सेक्टर को स्टेट्स में, और साथ में एग्जीक्यूटिंग बॉडी, मतलब ये अगर कोई विवाद होता है तो उसका निपटारा भी करेगी। जैसे सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट करते हैं, उसी तरह ये इसको इतना पावर रहेगा कि ये इसको करे, विवाद को निपटारा करे। फिर स्पीडी डिस्प्यूट रिड्रेसल, मतलब विवादों का शीघ्र से शीघ्र निपटारा। जैसे example real estate regulation authority हर स्टेट के लिए अलग अलग है। जैसे Tamil Nadu real estate regulation authority Tamil Nadu ने बनाया, उसी तरह राजस्थान में Rajasthan real estate regulation authority, इस टाइप से। तो यहाँ विवादों का निपटारा से अगर संतुष्टि नहीं होता है रियल एस्टेट रेगुलेशन अथॉरिटी से, तो वो जाता, जा सकता है real estate appellate tribunal, means अपीलीय प्राधिकरण में जा सकता है। तो जैसे Tamil Nadu real estate appellate tribunal है, तो उसी तरह हर स्टेट में ऐसा है। फिर अगर यहाँ से भी अगर उसको संतुष्टि नहीं मिलती है तो वो फिर सुप्रीम कोर्ट जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट हमारे यहाँ पर सबसे बड़ा अपीलीय प्राधिकरण है। इसमें प्रोविजन क्या किया गया है, रजिस्ट्रेशन, सभी जो प्रोजेक्ट चल रहे हैं उनका रजिस्ट्रेशन करवाया जाएगा और सभी कॉमर्शियल और रेजिडेंशियल जो रियल एस्टेट प्रोजेक्ट है उनका रजिस्ट्रेशन करवाना जरूरी है। अगर नहीं करवाया जाएगा तो पेनल्टी लगेगी। प्रोटेक्शन ऑफ बॉयर, मतलब जब भी कोई खरीदार घर खरीदेगा तो उसका जो पैसा है उसका सेवेंटी परसेंट पैसा हमेशा बैंक के अकाउंट के थ्रू जाएगा, ताकि उसके साथ गड़बड़ ना कर सके।
रियल एस्टेट रेगुलेशन अथॉरिटी और अपीलीय प्राधिकरण इसमें बनेंगे और ये क्या करेंगे, टाइम कंप्लीट, टाइम जब टाइम से कंप्लीट हो प्रोजेक्ट, साथ में टाइम से मिले या नहीं मिला, साथ में अगर इन ऐसा नहीं होता है तो सिक्सटी डेज में इसका क्या देगा, ये विवादों का निपटारा करेगा। अगर ये विवादों का निपटारा नहीं करता है रियल एस्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी, तो ये चला जाएगा अपीलीय प्राधिकरण में। अगर कोई संतुष्ट नहीं इससे तो, तो उसको भी साठ दिन में विवादों का निपटारा करना पड़ेगा। तो sixty and sixty. RERA rules कौन बनाएगा? राज्य भी बनाएंगे, केंद्र भी बनाएंगे। केंद्र किसके लिए बनाएगा? यूनियन टेरिटरीज के लिए, जहां पर विधानसभा नहीं है जिन यूनियन टेरिटरीज में, वहां के लिए रेरा के तहत रूल्स बनाएगा कौन? यूनियन केंद्र सरकार। आप देखो इंडिया बांग्लादेश रिलेशनशिप, ये चार को टॉपिक, चार को THE Hindu में आया था ये टॉपिक, और इसको वीडियो बनाया था हमने पाँच को। तो फाइव नंबर का जो वीडियो STUDY IAS पे, उसको आप देख लेना थोड़ा सा, बस इस टॉपिक को जाके। तो वहाँ पर हमने बहुत अच्छे से बात की थी, तीस्ता रिवर एग्रीमेंट क्या है, फिर गंगा पद्मा बैरेज प्रोजेक्ट नहीं हो रहा है अभी, फिर एनआरसी का मुद्दा इन दोनों के बीच में है, वाटर शेयरिंग एग्रीमेंट पेंडिंग है अभी फेनी रिवर का, और साथ में ट्रांस बाउंड्री, मतलब दोनों की बाउंड्रियों के आसपास जाती रहती है, कभी यहाँ से इंडिया से स्टार्ट होती है तो बांग्लादेश में एंटर करती है, ऐसी लगभग पचास नदियाँ हैं, तो उनके वाटर को लेकर शेयरिंग, कितना पानी इंडिया में रहना चाहिए, कितना बांग्लादेश को मिलना चाहिए, तो ये थोड़ा सा प्रॉब्लम है। तो ये वीडियो आप वहाँ पर देख लेना थोड़ा सा, क्योंकि वहाँ पे बहुत अच्छे से उसको समझाया गया है। अब देखो citizenship amendment bill third number chapter है, जो प्री और मेंस दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। साथ में THE Hindu के पेज नंबर टेन में और सिक्स OCTOBER के THE Hindu पेज नंबर फोर्टीन पे भी आया था संडे को, तो इसका वीडियो भी सिक्स OCTOBER का है STUDY IAS पे, उस पर अच्छे से बात की है, लेकिन आज यहाँ फिर देख लेते हैं इसको। ये संशोधन कर रहा है नागरिकता अधिनियम उन्नीस सौ पचपन में। इसमें क्या कहा गया है कि माइनॉरिटी जो कम्युनिटीज है, माइनॉरिटी अल्पसंख्यक कहाँ के, बांग्लादेश, अफगानिस्तान और पाकिस्तान के छह कम्युनिटी, हिंदू, सिख, बुद्ध, जैन, पारसी एंड क्रिश्चियन, उनको छोड़कर जो दूसरे बाकी बचे हुए हैं जैसे मुस्लिम, रोहिंग्या म्यांमार के, अहमदिया पाकिस्तान के, ज्यूस, एथिस्ट, जबकि रोहिंग्या के साथ क्या हो रखा है, परसिक्यूशन, उसके ऊपर अत्याचार, एथनिक क्लींजिंग, जीनोसाइड, उनको मतलब नरसंहार कर दिया गया। ये सब मुस्लिम रिलीजन कम्युनिटी है दोनों, मतलब मुस्लिम में माइनॉरिटी है दोनों, मुस्लिम अल्पसंख्यक है, लेकिन फिर भी इनको छोड़ा गया है, इसलिए इसका क्रिटिसिज्म होता है, जबकि केवल छः को इंक्लूड कर लिया गया है। तो क्रिटिसिज्म किस आधार पर कि मुस्लिम माइनॉरिटी कम्युनिटी है उनको शामिल नहीं किया गया। साथ में सेक्युलरिज्म, जो हमारे बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत सेक्युलर, सोशलिस्ट और इंटीग्रिटी तीन शब्दों को हमारे प्रस्ताव में जोड़ा गया था, और साथ में एस आर बोम्मई मामला जो था नाइनटीन नाइंटी फोर का, उसमें सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि सेक्युलरिज्म मीन्स धर्मनिरपेक्षता हमारे संविधान का बेसिक स्ट्रक्चर है, इसका आप उल्लंघन नहीं कर सकते। सेक्युलरिज्म धर्मनिरपेक्ष का मतलब किसी धर्म के साथ भेदभाव नहीं करेगा राज्य, मतलब भारत।
लेकिन यहाँ तो भेदभाव हो रहा है, तो इसलिए आर्टिकल 14 क्या बोलता है कि इक्वलिटी बिफोर लॉ, चाहे सिटीजन हो चाहे फॉरेनर्स हो, विधि के समक्ष समानता होगी। लेकिन यहाँ जब विधि बन रही है तो यहाँ पर फॉरेनर्स के साथ क्या किया जा रहा है, भेदभाव। और फॉरेनर्स को कौन कौन से आर्टिकल्स नहीं मिले हुए हैं फंडामेंटल राइट्स, 15, 16, 19, 29 और 30। 29 और 30 अल्पसंख्यकों के लिए है। सो जो 19 है वो हमारे बहुत सारी स्वतंत्रताएं हैं इसमें। 15 16 है वो भेदभाव, 15 में किन्हीं आधारों पर, और 16 नियोजन, पब्लिक एम्प्लॉयमेंट। तो ये थोड़ा सा आप देख लेना। एनआरसी असम अकॉर्ड, इसमें भी कहा गया है कि 24 अप्रैल उन्नीस सौ इकहत्तर के बाद जो इलीगल माइग्रेंट्स आए हैं उनको बाहर निकालना है, लेकिन यहाँ तो छः जा, जा, छः धर्मों को तो इलीगल माइग्रेंट्स मान ही नहीं रहे, तो ये तो गड़बड़ है। इस टाइप से आप इसको देखोगे। फिजिकल एंड मॉनेटरी स्टिमुलस, ये क्या होता है? फिजिकल मतलब राजकोषीय तथा मौद्रिक उत्प्रेरक। ये कब होता है? जब जीडीपी में मंदी की अवस्था हो। अभी देखो हमारे जीडीपी में मंदी चल रही है, मंदी का मतलब क्या होता है? Slow down. इसमें पहले पिछले साल मान लो कि जो जीडीपी की ग्रोथ मान लो 10 थी या 8 थी और उसके बाद 6 आ गई किसी दूसरे साल, तो मतलब जीडीपी कम हो रही है, इसको बोलते हैं मंदी। अब क्या है, मॉनेटरी पॉलिसी में आरबीआई क्या करता है इसको, इसको बचाने के लिए ब्याज दरों में कमी कर देता है। जैसे रेपो रेट को कम कर दिया 5.15, करंट रेपो रेट कितनी है 5.15, ये हमने पहले भी बात की है। लिक्विडिटी बढ़ा देता है कैसे? ओपन मार्केट ऑपरेशन के तहत गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को खरीद लेता है, अर्थात जब बेचता है तब क्या करता है वो लोगों से पैसा ले लेता है, जब खरीदता है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को लोगों से वापस तो लोगों को पैसा दे देता है और गवर्नमेंट सिक्योरिटीज खरीद लेता है। फिजिकल पॉलिसी में गवर्नमेंट, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया निकालती है, इसमें क्या करती है, सरकारी खर्च को बढ़ा देती है, करों में छूट देती है, जैसे कॉरपोरेशन टैक्स को 30 से 22% कर दिया तो अब कंपनियों के पास ज़्यादा पैसा रहेगा हाथ में और निवेश ज़्यादा कर पाएंगी। साथ में निवेश सब्सिडी, जैसे पहले किसान को मान लो ट्रैक्टर 5 लाख का मिल रहा था, अब गवर्नमेंट बोलेगी कि 1 लाख हमारी तरफ से आपको सब्सिडी मिल जाएगी, अब आपको ट्रैक्टर 4 लाख में मिलेगा, तो किसान ज़्यादा ट्रैक्टर खरीदेंगे, तो इससे निवेश बढ़ेगा। तो ये एक टॉपिक है। नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है इकोनॉमिक ग्रोथ एग्रीकल्चर रोल का। इकोनॉमिक ग्रोथ में क्या इंपॉर्टेंट, इसमें जो चीज़ें आई है बहुत सारी पॉइंट्स आए हैं, इसमें से कम से कम 10 क्वेश्चन मेंस में अभी तक पूछ चुके हैं। तो अभी इसकी बात करते हैं। 2019-20 के लिए आरबीआई का जीडीपी का फोरकास्ट किया है 6.1 और हमारे एग्रीकल्चर में ग्रोस वैल्यू एडिशन कितना है 2011-12 से लेकर 2017-18 तक केवल दो टू पॉइंट नाइन परसेंट है। और नेशनल एग्रीकल्चर पॉलिसी बोलती है 2002 है ये नेशनल एग्रीकल्चर पॉलिसी, यहाँ पर 200 ही लिखा का गया है, ये 4% के लिए बोलती है। देखो ग्रोस वैल्यू एडिशन का मतलब क्या होता है, जैसे मान लो कि 1 केजी हमारे पास टमाटर है, अगर वो मार्केट में 20 रुपए का बिक रहा है, 20 रुपए केजी, अगर मान लो उसका सॉस बना दे हम तो वो 100 रुपए का बिकता है, वही सॉस 1 केजी टमाटर का। तो इस टाइप से उसमें ग्रोस वैल्यू एडिशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया। तो हमारे क्या है, अगर 100 रुपये की अगर कोई वस्तु होती है एग्रीकल्चर की तो उसमें केवल 2.9 एक्स्ट्रा पैसा बढ़ता है।
मीन्स आप बोल सकते हो कि एक सौ दो पॉइंट नौ रुपये। तो इस टाइप से ग्रोस वैल्यू एडिशन बहुत कम है। तो ये अगर बढ़ा दिया जाए तो ग्रोस वैल्यू एडिशन के साथ जो पैसा बढ़ेगा वो किसान के हाथ में जाएगा, तो किसान की जो, जो इनकम कम होती है वो बढ़ जाएगी। तो ये थोड़ा सा मुद्दा है। पचास परसेंट एम्प्लॉयमेंट हमारे एम्प्लॉयमेंट जो है एग्रीकल्चर से मिलता है। अब इसका सॉल्यूशन क्या है, देखो ये जो प्रॉब्लम है तो हमको क्या करना चाहिए, जो farm to non farm ratio है इनकम का, मीन्स जो एग्रीकल्चर से आ रहा है उसको अभी हमारे सिक्सटी एंड फोर्टी है, उसको सेवेंटी थर्टी कर दो, मीन्स फार्म से ज़्यादा आना चाहिए। इसके लिए हमको एनिमल रियरिंग करना चाहिए, मुर्गी पालन, मछली पालन, डेयरी, बी कीपिंग, पिगरी मतलब सुअर पालन, ठीक है, पिसीकल्चर मीन्स आपका मुर्गी पालन, मछली पालन और पोल्ट्री मुर्गी पालन, तो ये करना चाहिए। साथ में हमको लैंड रिफॉर्म्स करना चाहिए, मीन्स कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग। इसी के लिए नीति आयोग ने मॉडल कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग एक्ट लेके आया था और कहा था कि राज्य इसको अपनाए। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का मतलब क्या होता है, पहले से किसी कंपनी और किसान में क्या हो जाता है, कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है कि आपका जितना आलू होगा हम इतने रुपए केजी में ले लेंगे। अब बाद में अगर मार्केट में प्राइस कम भी होता है तो किसान को क्या हो जाता है, उससे फायदा हो जाता है, साथ में कंपनी को भी फायदा हो जाता है कि मान लो महंगाई हो तो उसको भी आलू मिल जाएंगे चिप्स के लिए। साथ में मार्केट रिफॉर्म क्या करना चाहिए, एपीएमसी एक्ट के में प्रॉब्लम क्या है कि डायरेक्ट सेल किसान नहीं कर सकता, किसी को मंडी में जाके ही करेगा। साथ में कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के लिए मनाही करती है एपीएमसी एक्ट, तो दोनों को अलाउ करे, ऐसा ऐसा अलाउ करे, अभी अलाउ नहीं है तो ऐसा अलाउ करे, ऐसा रिफॉर्म होना चाहिए। फिर प्राइस रिफॉर्म होना चाहिए, एम एमएसपी का तर्कीकरण होना चाहिए, मतलब फल और सब्जियों के लिए भी कहीं ना कहीं ऐसा प्राइस फिक्स होना चाहिए। फिर रीजनल क्रॉप प्लानिंग और agro climatic zone model, means कहाँ पे किस एरिया में फसलें अच्छे से हो सकती है। अब मान लो कि ऐसा हो कि जहाँ पर बहुत पानी कम है फिर भी वहाँ गन्ना उगा रहे हैं तो उससे क्या है, वाटर लेवल नीचे जाएगा। तो हमको ऐसी क्रॉप्स ऐसे एरिया में उगानी चाहिए जहाँ वाटर ज़्यादा है तो वहाँ पे आप राइस लो, जहाँ पर पानी कम है तो वहाँ पे बाजरा या मक्का वगैरह ये बारिश वाली क्रॉप्स लो। तो इस टाइप के एग्रो क्लाइमेट जोन के हिसाब से फसलें उगाई जाए ताकि किसानों को फ़ायदा हो। ज़रूरत क्या है, किसान को इनपुट इजीली मिले, मतलब जैसे फर्टिलाइजर तो गवर्नमेंट सब्सिडी दे रही है इस पर, सॉइल हेल्थ कार्ड दे रही है, उसके अनुसार केवल कितना फर्टिलाइजर चाहिए खेत में उतना ही डालो ताकि एक्स्ट्रा बर्डन ना पड़े। बीज हाइब्रिड किस्में, हाई यील्डिंग वेराइटीज दे रही है गवर्नमेंट सिंचाई के लिए, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, रसायन, फिर खड़ी फसल की सुरक्षा के लिए प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना गवर्नमेंट लेके आई है, जिसमें प्रीमियम की दर कितनी है, रबी के लिए डेढ़, खरीफ के लिए दो, कॉमर्शियल क्रॉप के लिए पाँच परसेंट। ये प्रीमियम की दर क्या होती है, अगर मान लो सौ रुपये का बीमा कर रहे हैं तो फिक्स रहता है कि टेन परसेंट आपको पैसा पे करना पड़ेगा। तो टेन परसेंट अगर पे करना है तो उसमें से रबी को केवल, रबी क्रॉप के लिए किसान को केवल डेढ़ रुपये देना पड़ रहा है, बाकी अगर टेन परसेंट में से जो बाकी बचा हुआ है वो गवर्नमेंट खुद की तरफ से भरेगी।
हार्वेस्टिंग के बाद मार्केटिंग, तो इसके लिए एमएसपी है और ई नाम है इलेक्ट्रॉनिक नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट। इसके तहत पूरे देश की मंडियों को लगभग पाँच सौ पैंसठ मंडियों को जोड़ दिया गया है और किसान यहाँ दिल्ली में बैठा बैठा हरियाणा का किसान तमिलनाडु के वहाँ पर मंडी में बेच सकता है। खाद्य प्रसंस्करण को बढ़ाने के लिए प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना लेके आए हैं, जिसके अंतर्गत फूड पार्क ये सब बनाए जा रहे हैं, कोल्ड स्टोरेज बनाए जा रहे हैं, ताकि लंबे टाइम तक खाद्य प्रसंस्करण के लिए हमको मिलता रहे रो इनपुट। नेक्स्ट टॉपिक है सिक्स नंबर का सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, सतत विकास लक्ष्य। ये कितने हैं? सत्रह। कब अपनाए गए? 2015 में general United Nation General Assembly के द्वारा इसको अडॉप्ट किया गया। समय ये कब से कब तक पाना है इसको? 2015 से 2030 तक। और ये इन्होंने किसका स्थान लिया है? मिलेनियम डेवलपमेंट गोल का, जो आठ थे, जो कब से कब तक थे? 2000 से लेकर 2015। तो देखो ये क्वेश्चन ये हमको याद होना चाहिए हमेशा, ये जो ग्राफ है ये बना हुआ कि कई बार एग्जाम में चाहे तो आपका इंटरव्यू रहे, वहां पर आप बोल सकते हो कि सर ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल क्यों इंपॉर्टेंट है। साथ में कभी ऐसे आए तो वहां पर हम लिख सकते हैं। कहीं ना कहीं चाहे जीएस का पेपर हो, चाहे ऐसे हो, चाहे इंटरव्यू हो, वहां पर ये पूछा जा सकता है। तो हमको पता होना चाहिए कि सत्रह गोल कौन कौन से हैं। जैसे पुवर्टी को हटाना, no poverty, zero hunger, good health, quality education, gender equality, उसके बाद gender equality, clean water and sanitation, affordable and clean energy, decent work and economic growth, infrastructure invest, industry and innovation, inequality को कम करना, sustainable cities, responsible consumption and production, उसके बाद climate action, life below water, life on land, peace and justice, partnership for goals. तो यहाँ पर कहने का मतलब है कि गरीबी को उठाओ, भूखमरी को उठाओ, हेल्थ अच्छी होनी चाहिए लोगों के लिए, एजुकेशन अच्छी मिले, जेंडर इक्वलिटी हो, फीमेल मेल में असमानता ना हो, क्लीन वाटर सैनिटेशन हो, मतलब साफ सफाई। तो इनके साथ आप लिख भी सकते हो कि जैसे क्लीन वाटर और सैनिटेशन का स्वच्छ भारत मिशन, तो लिख सकते हो कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल सिक्स हमको इससे प्राप्त होगा, कभी भी मेंस में आए। अफोर्डेबल एंड क्लीन एनर्जी के लिए आए तो आप लिख सकते हो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में हमको अचीव करना है, इस टाइप से। तो इसको ट्रिक याद करने की आप ट्रिक बना लेना, ये याद भी हो जाएगा। जैसे मैंने किस टाइप से याद कर रखा है, P H square E G, मतलब जी से जेंडर, फिर ई जी, एस से मैंने सैनिटेशन, तो ई जी एस ई जी, फिर डबल आई सी का ट्रिपल स्क्वायर, सिटीज कंजप्शन और क्लाइमेट, एंड समुद्र, जमीन, उसके बाद शांति और समझौता। तो इस टाइप से आप याद कर सकते हो। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हमेशा 24 आवर्स आपके माइंड में रहना चाहिए, कहीं भी इसका यूटिलाइजेशन आप कर सकते हो। स्मार्ट स्टडी दोस्तों इसी को बोलते हैं कि आपको ये इंपॉर्टेंट चीज़ें याद होनी चाहिए जिसको कहीं भी आप यूटिलाइज कर सको। अब क्रिटिसिज्म is not sedition, मतलब अगर हम गौर, ये सेवन्थ नंबर का चैप्टर है THE HINDU के पेज नंबर इलेवन पर बहुत बड़ा आर्टिकल था, तो उसमें से केवल क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट थी वो मैंने निकाला है।
तो सेडिशन लॉ सत्रह, सत्रहवीं शताब्दी में आया ये इंग्लैंड में। गवर्नमेंट की बुराई ना करे कोई भी, केवल अच्छी अच्छी बातें करे गवर्नमेंट के लिए कि गवर्नमेंट अच्छा काम कर रही है, क्योंकि मोनार्की थी, तानाशाही था, तो अगर कोई बुराई करेगा तो मारा जाएगा देशद्रोह के केस में। तो इंडिया में 1870 के तहत आया आईपीसी का सेक्शन 124 ए के तहत। बाल गंगाधर तिलक और गांधी जी दोनों इसमें फंसे थे, गवर्नमेंट की क्रिटिसिज्म किया तो देशद्रोह का केस लगा दिया। बाद में सुप्रीम कोर्ट ने, बाद में जो संसद थी उसने प्रथम संविधान संशोधन के द्वारा सिक्योरिटी ऑफ स्टेट मतलब राज्य की सुरक्षा की जगह आर्टिकल 19(2 में पब्लिक ऑर्डर चेंज किया कि अगर पब्लिक ऑर्डर सही नहीं करता है कोई तब जाके ये केस लगेगा। अब यूके में इसको हटा दिया गया लेकिन इंडिया में अभी भी ये है। इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट के दो बड़े बड़े जजमेंट आए। पहला केदारनाथ सिंह वर्सेज बिहार राज्य उन्नीस सौ बासठ में, इसमें यह आया कि क्या ये जो लॉ है ये संवैधानिक रूप से सही है। आर्टिकल 13 के तहत इसकी संवैधानिक समीक्षा की गई, संवैधानिक समीक्षा की गई। तो जो सुप्रीम कोर्ट था उसने बोला कि संवैधानिक रूप से सही है, कभी-कभी इसकी जरूरत पड़ती है, लेकिन कोई वेरी स्ट्रॉन्ग स्पीच मतलब खतरनाक स्पीच ना दे, गलत स्पीच ना दे। हाँ, अगर गलत वर्ड्स यूज करता है कि ये नेता मर जाए, ये गवर्नमेंट उतर जाए, ऐसा कोई बोलता है तो कोई दिक्कत नहीं है। उन्नीस सौ पचानवे में क्या हुआ, Balwant Singh versus state of Punjab cinema के बाहर स्लोगन लगा रहे थे। उस टाइम इंदिरा गांधी जब मर गई थी, उसको, उसका असैसिनेशन हो गया था। तो क्या हो गया था कि जब इंदिरा गांधी की हत्या कर दी गई थी तो सिनेमा के बाहर एक बलवंत सिंह नाम का जो युवा था उसने खालिस्तान जिंदाबाद राज करेगा खालसा, इस टाइप के नारे लगाए, तो उसको पकड़ लिया गया और उस पर सेडिशन केस लगा दिया गया। बाद में सुप्रीम कोर्ट ने उसको निर्दोष घोषित कर दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला कि ये जो स्लोगन लगा रहा था, नारे लगा रहा था, इससे पहली बात लॉ एंड ऑर्डर का कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं हुआ, साथ में कोई वायोलेंस मतलब हिंसा की उत्पत्ति नहीं हुई, इसलिए इसने केवल क्रिटिसिज्म किया है गवर्नमेंट का, तो कोई इस पे सेडिशन केस मतलब देशद्रोह का केस नहीं लगेगा। और प्रेजेंट केस में बिहार कोर्ट ने क्या किया है, क्यों इंपॉर्टेंट आ गया कि बिहार कोर्ट ने क्या किया, ऑर्डर दे दिया एफआईआर दर्ज करने का 49 पर्सन्स के लिए। उन्होंने क्या ओपन लेटर लिखा पीएम को भीड़ द्वारा हत्या को लेकर। तो ये तो गलत बात है, उन्होंने तो गवर्नमेंट का केवल क्रिटिसिज्म कर रहे हैं, वहां पर सेडिशन का केस नहीं लगना चाहिए, इसी को लेकर ये बात की गई है। तो गवर्नमेंट का क्रिटिसिज्म, क्रिटिसिज्म अगर कर रहे हैं तो सेडिशन का केस नहीं लगना चाहिए। अगर हम वायलेंस क्रिएट करवा रहे हैं, अगर हम लॉ एंड ऑर्डर को खत्म कर रहे हैं, लॉ एंड ऑर्डर के लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं, तब जाके हम पे सेडिशन केस लगना चाहिए 124 ए आईपीसी की धारा, ऐसे नहीं लगना चाहिए। अब देखो 8 नंबर का चैप्टर है जो मीन्स, अ, टॉपिक है वो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर। ये चीन के एक प्रोजेक्ट है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, जिस पे हमने कल भी बात की थी। कहाँ से कहाँ तक, चीन से पाकिस्तान, मीन्स चीन के सिनजियांग प्रांत के काशगर शहर से ये ग्वादर पोर्ट जो अरब सागर में है उसको जोड़ेगा। 300 किलोमीटर, 3000 किलोमीटर का ये पूरा कॉरिडोर बना हुआ है। रोड, रेल, ब्रॉडबैंड मतलब ऑप्टिकल फाइबर बिछाया जाएगा जिससे हाई स्पीड नेट आएगा पाकिस्तान में। ऑयल और गैस पाइपलाइन यहाँ बिछाई जाएगी। भारत ने इसका क्या जवाब दिया है? ईरान में चाबहार पोर्ट भारत यहाँ डेवलप कर रहा है और इस जो ये है आपका ग्वादर पोर्ट, इससे लगभग 60-70 किलोमीटर दूरी ही ये है। इंडिया विरोध क्यों कर रहा है इसका चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर का, साथ में बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का? क्योंकि ये भारत के पीओके से उधर गुजरता है। इंडिया बोलता है कि देश की संप्रभुता का सम्मान आप नहीं कर रहे हो, साथ में खुलापन नहीं है, पता ही नहीं चल रहा है कि ये कर क्या रहे हैं, क्या चाहते हैं, और इक्वल ट्रीटमेंट मतलब सब देशों के साथ समान व्यवहार चाइना नहीं कर रहा है, एक तरह से नेता का काम कर रहा है। अब देखो यहाँ पर ये है हमारा मैप, तो मैप आपको बनाना आना चाहिए। अगर दोस्तों ऐसे मैप आप एग्जाम में बना के आते हो कि आपके मैथ्स के टाइम क्वेश्चन पेपर्स में, चाहे वो ज्योग्राफी का हो, चाहे पॉलिटी का हो, चाहे हिस्ट्री का हो, मैप के साथ अगर बना के आते हो किसी क्वेश्चन में, तो मैं जहाँ तक मानता हूँ आधा या एक मार्क्स देखते ही मिलता है, टीचर को ज़्यादा एफर्ट्स नहीं लगाने पड़ता समझने में। तो देखो यहाँ ऊपर सिनजियांग चीन में जो काशगर शहर है उसको पीओके से होते हुए कहाँ जोड़ दिया, ग्वादर पोर्ट अरब सागर में। साथ में इंडिया है यहाँ पर, पाकिस्तान और अफगानिस्तान, इधर ईरान। यहाँ पर ये चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर हो गया। अब इंडिया ने क्या किया, ग्वादर पोर्ट बनाया है, ये चाबहार पोर्ट बनाया है। मुंबई से सीधा एक न्यू रूट निकाला है चाबहार के लिए। पहले अगर अफगानिस्तान में जाना रहता था या पाकिस्तान से होते हुए हमको कहीं भी मध्य एशिया में जाना रहता था, तो हमको पाकिस्तान की ये पंजाब से अटारी बॉर्डर होते हुए कहाँ जाना रहता था, अफगानिस्तान। तो अब हमको उधर से नहीं जाना पड़ता था। पहले प्रॉब्लम क्या होती थी, कोई भी माल भरा हमने ट्रक में तो पाकिस्तान की बाउंड्री पे जाएगा, वहां पे पहले पूरा माल अनलोडिंग होगा, फिर लोडिंग होगा, उसके बाद जहां पर जाएगा अफगानिस्तान में वहां पर अनलोडिंग होगा। अब यहाँ पर देखो पहले इंडिया में लोडिंग हो रहा है, फिर वहां पर बॉर्डर पे जाएगा अनलोडिंग, लोडिंग, फिर वहां अनलोडिंग, तो चार बार ये प्रोसेस हो रहा है, जबकि दो ही बार होना चाहिए था, या तो लोडिंग और अनलोडिंग। तो यहाँ पर क्या है, लागत बढ़ जाती है किसी भी सामान की। तो हमको अब नया रूट मिल गया है, तो ये थोड़ा सा याद रखना आप, ऐसे मैप जरूर बनाना। अब 9 नंबर का चैप्टर है जो Shanghai corporation organisation, the Hindu, page number 13 पे थोड़ा सा बस एक वर्ड आया है तो उससे हमने निकाला इसको कि इंपॉर्टेंट है। 1996 में शंघाई 5 के नाम से 5 मेंबर इसको बनाते हैं। 2001 में उज्बेकिस्तान भी इसमें मिल जाता है 6 नंबर मेंबर के हिसाब से, और फिर 2017 में इंडिया और पाकिस्तान इसके फुल मेंबर बन जाते हैं। कजाकिस्तान की राजधानी अस्ताना में सम्मेलन होता है उसके तहत, इसका सचिवालय बीजिंग में है। अब देखो 8 मेंबर कौन है, यहाँ से समझ जाना, पहले 5 कौन थे, फिर एक उज्बेकिस्तान मिल गया, इंडिया पाकिस्तान 3 मिल गए, तो 5 बचे शुरू में। तो इंडिया एंड पाकिस्तान तो है ही, चाइना, रसिया और चार वेस्ट एशिया के देश हैं, टोटल पाँच रहते हैं, लेकिन तुर्कमेनिस्तान इसमें शामिल नहीं है। तो आप याद रखना, तुर्कमेनिस्तान के अलावा जो कजाकिस्तान है, किर्गिस्तान है, उज्बेकिस्तान है, तजाकिस्तान है, ये चारों इसमें शामिल हैं। तो सीधा सा बात है, चाइना रसिया दोनों साथ साथ दोस्त। उसके बाद इंडिया पाकिस्तान, चाहे तो दुश्मन मान लो या मेरे हिसाब से तो दोस्ती मानो, ज़्यादा बेस्ट है, क्योंकि एक ही तो पार्ट रहा है किसी टाइम। अगर दे, ऐसा बोलते हैं कि अगर कोई परिवार का कोई भी एक सदस्य अगर बिगड़ जाता है तो उसको दुश्मन नहीं बोलते हैं। So Pakistan is a part of India, किसी टाइम रहा है तो हमारे ही लोग हैं। बस अब राजनीति के कारण ये थोड़ा सा प्रॉब्लम होता रहता है, आर्मी के कारण। तो लोग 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 अपना एजेंडा सेट करने के लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम क्रिएट रहती है। बाकी लोग कभी बुरे नहीं होते, लोग हमेशा अच्छे होते हैं my dear friends. परिस्थितियां बुरी होती है, बस परिस्थितियों के अनुसार कई बार लोग चेंज हो जाते हैं। तो highest decision making body SCO में कौन है? Council of heads of states, मतलब राज्यों के जो प्रमुख हैं वो। और इसमें एक जो मेन ऑर्गन है जो इंडिया के लिए काम का है वो है regional anti terrorist structure R A T S. इसका मुख्यालय ताशकंद में है। ये एससीओ का स्थायी निकाय है। ये क्या काम कर आता है? टेररिज्म को कम करने के लिए, अलगाववाद को कम करने के लिए और उग्रवाद को कम करने के लिए। तो एससीओ कभी भी एग्जाम में आ जाए तो आप इसको यूज कर सकते हो। टेंथ नंबर का चैप्टर मीन्स टॉपिक है वो है information fusion centre Indian Ocean region. तो ये क्या काम करता है? गुरुग्राम में है, अट्ठारह देशों के साथ लिंक किया। ये मैरीटाइम डाटा को शेयर करता है, मतलब समुद्री डाटा को, कि समुद्र में कौन सा जहाज कहाँ है, इस टाइप से। और एक कोलेब्रेशन किसके साथ किया है? सिंगापुर के साथ भी, साथ में पायरेसी रिपोर्टिंग सेंटर जो है इंटरनेशनल मैरीटाइम ब्यूरो और maritime security centre horn of Africa, सबके साथ इसका तो पूछ लेता है कि किसी के साथ है या नहीं। रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट क्या होता है? रेपो रेट क्या होता है? आरबीआई द्वारा कॉमर्शियल बैंकों को जब ब्याज लोन दिया जाता है तो उस पर एक ब्याज दर वसूली जाती है, तो इसी को बोलते हैं रेपो रेट। और जब कॉमर्शियल बैंक आरबीआई के पास पैसा जमा कराती है तो आरबीआई को कुछ इंटरेस्ट देना पड़ता है, उसको बोलते हैं रिवर्स रेपो रेट। और दोनों में डिफरेंस रहता है पॉइंट पच्चीस का। अब आप ये सीधा सीधा देख लो कि कोई भी ब्याज जब देता है ब्याज पर पैसा तो वो ब्याज दर हमेशा ज़्यादा ही लेगा, और जब खुद को ब्याज दर देना पड़ेगा तो वो हमेशा कम देगा। तो इस हिसाब से आप देख लेना। सुपर बग क्या होता है? एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन। तो ऐसी जीन्स को क्या बोलते हैं? सुपर बग। इनको निर्माण कैसे होता है? जब हम बार बार एक ही बार बार एक ही चीज़ की एंटीबायोटिक यूज करते हैं तो बाद में इसका कोई इफेक्ट ही नहीं होता है। तो ये टॉपिक पूरे बारह हो गए। अब हम क्वेश्चन देखते हैं। देखो इनसे रिलेटेड पिछले एग्जाम्स में कौन कौन से। चाबहार बंदरगाह का है कि भारत द्वारा चाबहार बंदरगाह को विकसित करने का क्या महत्व है। तो ये क्वेश्चन आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओगे। आपको इतना सा लिखना है कि question number third A B C D कौन सा आंसर है, तो ये आप बताओगे। ओके, तो ये मेरी आपसे तहे दिल से एक रिक्वेस्ट है कि आप खुद से इसको सोल्व करने का कोशिश करना। बाकी क्वेश्चन हम खुद देखेंगे।
कभी-कभी समाचारों में आने वाला बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जो है, किन माम-, ये जो क्वेश्चन है चाबहार का, ये 2017 की प्री का क्वेश्चन है। ये जो है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव किन मामलों के संदर्भ में आता है, तो अफ्रीकन संघ, यूरोपीय संघ, ब्राजील, चीन, तो ये हमको पता है सीधा सीधा चीन। ये 2016 का प्री का क्वेश्चन है। उसके बाद किसी अर्थव्यवस्था में यदि ब्याज दर को घटाया जाता है, ये हमारा जो टॉपिक है, जो हमारा टॉपिक था स्टिमुलस वाला, कि अभी हमारा मद्दी चल रहा है तो उसको कैसा निकाला जाए, टॉपिक नंबर 4 से रिलेटेड क्वेश्चन है कि जब भी हम ब्याज दरें कम करती है गवर्नमेंट, जैसे रेपो रेट अभी कम कर दी, तो और बैंक रेपो रेट के अनुसार अपनी ब्याज दरें कम करेगा, तो इससे फायदा क्या होता है, अर्थव्यवस्था में उपभोग व्यय घटाएगा। तो उपयोग व्यय घटाएगा नहीं, बढ़ता है इससे तो, क्योंकि लोगों के हाथ में ज़्यादा सस्ता ब्याज रहता तो ज़्यादा पैसा आता है, तो उपभोग व्यय बढ़ेगा, गलत बात। सरकार के कर संग्रह को बढ़ाएगा, सरकार का कर संग्रह से इसका कोई लेना देना नहीं है ब्याज दर का। अर्थव्यवस्था में निवेश व्यय बढ़ेगा, हाँ निवेश का मतलब होता है कि जब लोन सस्ता हो जाता है तो लोग ज़्यादा लोन लेते हैं, तो घरों में निवेश करते हैं या फिर ज-, नई नई गाड़ियाँ लेते हैं, कोई नए नया प्रोडक्शन के लिए खर्चा करते हैं, तो ये निवेश व्यय बढ़ जाएगा, ये थोड़ा सा सही लग रहा है। अर्थव्यवस्था में कुल बचत को बढ़ाएगा, तो कुल बचत यहाँ नहीं बढ़ेगा, जब निवेश होता है तो बचत कहाँ से होगी, बचत को ही तो निवेश में चेंज करते हैं, तो हमको क्या करना है यहाँ निवेश, तो यहाँ ऑप्शन हो जाएगा सी। ये 2014 का क्वेश्चन है प्री का। Sorry for size reduction, okay let's, ये क्वेश्चन है इस बार का 2019 का प्री का क्वेश्चन। तो देखो कितना इजी क्वेश्चन है। Which of the following are the reason of occurrence of multi drug resistance of microbial pathogen, मतलब वही सुपर जीन जो बनती है, सुपर जीन नहीं, super bug means drug resistant gene, उसके पीछे क्या रीजन है, तो genetic predisposition of some people, मतलब कुछ कुछ लोगों में जी, जी, जीन जेनेटिक संरचना ऐसी रहती है कि वो इसके लिए उत्तरदायी रहता है, तो ऐसा जनरली नहीं होता है। कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं है जो पहले से डिजीज रेजिस्टेंट पहले से ही हो, मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट हो, ऐसा नहीं होता है। हाँ, taking incorrect dose of antibiotics, हाँ इनकरेक्ट डोज बार बार ले रहे हैं तो वो क्या पैथोजन क्या हो जाएगा, रेजिस्टेंट हो जाएगा, ये थोड़ा सही है। Using antibiotics in livestock farming, हाँ एंटीबायोटिक जो हमको किसी बीमारी के लिए सही करने के लिए चाहिए, अगर उसको एंटीबायोटिक को किसी पशु को दे रहे हैं और उससे मांस हम खा रहे हैं फिर बाद में या दूध पी रहे हैं, तो हमको डिजीज रेजिस्टेंस हो जाएगी, तो ये सही है। Multiple chronic disease in some people, इसका मतलब ऐसी बीमारियां जो लगातार एक आदमी में रहती है, तो नंबर ऑफ बीमारियां, जैसे उसमें हृदयघात भी उसमें चल रहा है, साथ में उसका लीवर भी खराब है, उसका किडनी भी खराब है, तो 10-15 टाइप की गोलियां एक ही साथ दिन दिन में खा रहा है, तो इससे ड्रग रेजिस्टेंस हो जाएगी। तो यहाँ आंसर क्या हो जाएगा, 2 3 4, डी आंसर हो जाएगा। तो ये इजी क्वेश्चन है, फिर भी थोड़ा सा देखते रहना।
अब देखो ये मेंस के क्वेश्चन है जो हम देख रहे हैं। अब एक मैं बात बताऊंगा आपको, वो फिर बाद में चलेगा। क्वेश्चन ऐसे पूछ लेता है, देखो 2018 का क्वेश्चन है, पेपर नंबर थर्ड, जीएस थर्ड में, कि अफोर्डेबल, विश्वसनीय, धारणीय और आधुनिक ऊर्जा तक पहुंच सस्टेनेबल विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए अनिवार्य है। भारत में इस संबंध में हुई प्रगति पर टिप्पणी कीजिए। तो हमको पता है, आपको अच्छे से पता है कि I think ये सस्टेनेबल गोल 5 या 6 है, तो हमको पता होना चाहिए कि सही में सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल क्या है और इसको कैसे पा सकते हैं। तो यहाँ से मैच करना पड़ेगा हमको कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल कैसे है और गवर्नमेंट इसके लिए क्या क्या स्कीम लेके आई है। जैसे मान लो कि हमने रिन्यूएबल एनर्जी पे ज़्यादा जोर दे रहे हैं, अभी मोदी जी ने हाल ही में बोला है कि 450 जो गीगावाट है हम रिन्यूएबल एनर्जी बनाएंगे, साथ में हमने बायोफ्यूल पॉलिसी, तो इस टाइप की चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। मेरा यहाँ कहने का मतलब है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो आपने लिखा है उसमें कहीं क्वेश्चन मैच कर रहा है, तो आगे क्वेश्चन को फिर बाद में हम पेपर वाइज सोल्व करेंगे। साथ में क्वेश्चन देखते हैं एक चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, ये देखो ये जीएस थर्ड का क्वेश्चन है 2018 का। तो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर की चीन की अपेक्षाकृत अधिक विशाल एक पट्टी वन बेल्ट वन रोड पहल के तहत एक मूलभूत भाग के रूप में देखा जाता है। चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर का एक सख्त वर्णन कीजिए और भारत इसे किनारा करने का, तो इसमें सारी चीज़ें मैंने बता दिया। आप क्या हो डायग्राम बना दो और उसका संक्षिप्त वर्णन कर दो कि कहाँ से कहाँ गुजर रही है, क्या क्या चीज़ें इसमें शामिल है और भारत इसका किनारा करने का कारण गिना दो। ठीक है, तो ये तो बिल्कुल इजी इजी सा क्वेश्चन हो जाएगा। अगर आपने डायग्राम बना दिया तो फिर वो सोने पे सुहागा है, मतलब टीचर खुश हो जाएगा, उसका दिल खुश हो जाएगा अगर आपने मैप बना दिया। फिर मेरा कहना सिर्फ इतना सा एक पॉइंट कि क्यों पिछले साल के पेपर्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं हमारे इस एग्जाम में। बहुत सारे लोग ऐसे बोलते हैं कि यूपीएससी क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चंस रिपीट नहीं करते, लेकिन मैं बताता हूं आपको कैसे चार क्वेश्चन रिपीट हुए हैं एक ही जैसे। तो देखो, पहला, धर्मनिरपेक्षता को लेकर भारतीय वाद विवाद पश्चिम के वाद विवादों से किस प्रकार भिन्न है। देखो, धर्मनिरपेक्षता इंडिया की बोलती है कि इंडिया में राज्य पॉजिटिव रूप में धर्म में हस्तक्षेप कर सकता है। अगर धर्म, जैसे मान लो कि ट्रिपल तलाक, किसी लोगों को ट्रिपल तलाक को लेकर धर्म में हस्तक्षेप किया गया कि वो महिलाओं की डिग्निटी को लेकर खराब काम कर रहा है, तो ऐसे पॉजिटिव हस्तक्षेप कर सकता है। लेकिन पश्चिमी धारणा ये बोलती है कि धर्म और राज्य का टोटली हंड्रेड परसेंट विलगाव है, धर्म कुछ भी करो, राज्य कुछ भी करो, दोनों को कोई लेना देना नहीं है। लेकिन इंडिया में ऐसा नहीं है। इंडिया में सभी धर्मों को इक्वल राइट है, इक्वल सम्मान है और सभी को इक्वल रूप से बढ़ने का मौका दिया जाता है। अगर ऐसा नहीं होता है तो राज्य हस्तक्षेप कर सकता है। तो ये 2014 का क्वेश्चन है। फिर देखो कैसे क्वेश्चन आया 2018 में, कैसे क्वेश्चन आया जीएस पेपर थर्ड में धर्मनिरपेक्षता की भारतीय संकल्पना धर्मनिरपेक्षता के पाश्चात्य मॉडल से किन किन बातों में भिन्न है। देखो सेम क्वेश्चन आ गया 2018 में, फिर क्वेश्चन देखते हैं इस बार का 2019 में। धर्मनिरपेक्षता के नाम पर हमारी सांस्कृतिक प्रथाओं के सामने क्या क्या चुनौतियां हैं, जीएस पेपर फर्स्ट। तो धर्मनिरपेक्षता में सांस्कृतिक प्रथाओं के सामने क्या क्या चुनौतियां हैं, आप थोड़े से ले सकते हो कि क्या क्या प्रॉब्लम है। जैसे ट्रिपल तलाक वाला ले सकते हैं, बाल विवाह, महिला और जितना भी उत्तराधिकार वाले मामले हैं, जाति प्रथा वाला मामला है, इन सब चीज़ों को लेकर सांस्कृतिक प्रथाओं में क्या क्या चुनौती। कई लोग बोलते हैं कि हमारे धर्म में एक्सेप्ट किया जा रहा है जब हम बोलते हैं कि मोनोगेमी, पॉलीगेमी ये सब नहीं होना चाहिए, बहुपत्नी ये सब, तो इसके नाम पे तो सेम वही कंडीशन है, आप वहां से क्वेश्चन को उठा सकते हो। फिर इसी साल 2019 में पेपर सेकंड में, जीएस पेपर सेकंड में क्या पूछा गया, क्वेश्चन को थोड़ा घुमाकर, कि धर्मनिरपेक्षता को लेकर भारत के संविधान के उपागम से फ्रांस क्या सीख सकता है। मीन्स भारत की जो सेक्युलरिज्म है उससे फ्रांस क्या सीख सकता है। अब देखो सीधा भारत का अपना खुद का धर्मनिरपेक्षता की आइडियोलॉजी है और फ्रांस में वेस्टर्न थॉट अपनाई जाती है, मतलब राज्य और धर्म में विलगाव। और उसने फ्रांस ने क्या फरमान सुना दिया था कि अब स्कूलों में कोई या सार्वजनिक स्थानों पर कोई भी महिला बुर्का नहीं पहन के आएगी, कोई भी सरदार पगड़ी नहीं पहनेंगे। तो बहुत सारा एजिटेशन स्टार्ट हो गया, आंदोलन स्टार्ट हो गए गवर्नमेंट के प्रति कि आप तो बोलते हो कि बहुसंस्कृति को हम बढ़ावा दे रहे हैं फ्रांस में, पेरिस में, तो आप तो ये तो गलत कर रहे हो। तो इसी के लिए कहा गया कि फ्रांस को पॉजिटिव स्टेप सीखना चाहिए और ऐसे मामले में बढ़ावा दिया जाना चाहिए। तो यहाँ से देखो क्वेश्चन फिर रिपीट हुआ है। उसके बाद देखो क्वेश्चन 2018 में चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर पूछा था, 2014 में जीएस पेपर थर्ड में क्वेश्चन आया है, चाइना पाकिस्तान ने एक आर्थिक गलियारे के विकास के लिए समझौता किया है, वही चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर। यह भारत की सुरक्षा के लिए क्या क्या खतरा प्रस्तुत करता है। तो आप ये अगर ऐसा होगा तो चांसेस बढ़ सकता है कि करीबी ग्वादर पोर्ट आ गया, ग्वादर पोर्ट से यहाँ पर चाइना का शिप आना स्टार्ट हो सकता है, शिप आ सकते हैं यहाँ पर और मिसाइल मिसाइल तैनात कर सकता है चाइना। या फिर ऐसा हो सकता है कि वहाँ पर जब इसके तहत बहुत सारे परमाणु हथियार इधर यहाँ पे समुद्र में ला सकते हैं, हिंद महासागर में उसकी प्रेजेंस बढ़ेगी चाइना की, तो स्ट्रिंग ऑफ पल्स मतलब अपनी नीतियों को बढ़ावा देगा, तो यहाँ से गड़बड़ हो सकता है। फिर पाकिस्तान में आतंकवाद को ये दोनों मिलकर बढ़ा सकते हैं, वहाँ पर अफगानिस्तान जो एरिया है वहाँ पर, और पीओ के जो हमारा पार्ट है उस पर आने वाले टाइम में फिर ये हंड्रेड परसेंट एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो ये कई सुरक्षा के खतरे हैं, तो ये लिख सकते हैं हम। साथ ही में आप देखो स्ट्रिंग ऑफ पल्स, मोतियों की माला 2014 में जीएस के पेपर सेकंड में क्वेश्चन पूछा गया है, स्ट्रिंग ऑफ पल्स से आप क्या समझते हैं, भारत को किस प्रकार प्रभावित करता है, इसका सामना करने के लिए भारत द्वारा उठाए गए कदमों की संक्षिप्त रूपरेखा। स्ट्रिंग ऑफ पल्स के लिए भारत भी क्या कर रहा है, श्रीलंका में जा रहा है, श्रीलंका में राज महिंद्रा राजपक्षे पोर्ट को बना रहा है, उसके बाद सित्वे पोर्ट को बना रहा है, अब और देखो यहाँ पर हम नेपाल, उसके बाद जितना भी हमारा जो मालदीव है इससे अच्छे संबंध कर रहे हैं, म्यांमार से अच्छे संबंध करके रख रहे हैं, बांग्लादेश से अच्छे संबंध करके रख रहे हैं, इससे बचने के लिए। स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स का मतलब है कि जो चाइना है वो पूरे जितना भी आपका नॉर्थ, ये जितना भी समुद्री एरिया है, चाहे तो आपका हिंद महासागर लो चाहे प्रशांत महासागर हो, इसमें प्रेजेंस बढ़ा रहा है। हम्बनटोटा को ले लो, उसके बाद मालदीव में बना दिया, जिबूती में बना दिया, उसके बाद बांग्लादेश में बहुत सारे प्रोजेक्ट्स बना रहा है। इस, तो इससे जब प्रेजेंस बढ़ रही है तो इससे प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है, तो इसी को बोलते हैं मोतियों की माला। चारों तरफ से पूरा मो-, मोतियों की तरह घेर लिया पूरे इंडिया को। तो ये इंडिया इससे किस तरह का प्रभावित हो रहा है, तो ये क्वेश्चन था। तो इस टाइप से देखो क्वेश्चन बहुत सारे रिपीट होते हैं, हमारे टॉपिक से रिलेटेड रहते हैं। तो ये हमने पूरे आज क्वेश्चन देखे। आप चाबहार पोर्ट का मुझे क्वेश्चन नंबर 3 था चाबहार पोर्ट, उसका मुझे ये बताओगे कि इसमें आंसर क्या होगा। आप ए बी सी डी में से 3 के साथ 3 ए बी सी डी, ये आपको कमेंट करके बताना है। तो my dear friends, thank you very much again, happy Dussehra and God bless you and happy life. And आप जो भी आपने टारगेट्स बना रखे हैं आपको अचीव हो। मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.